एवरिबडी गुड मॉर्निंग माई डियर स्टेंट्स वेलकम टू भीजे इसको एसन चैनल मैं आनंद कुमर आप लोग को परसेंटेज का डिसकस कर रहे थे और यह लास्ट है हमारे पास परसेंटेज का जो लास्ट इक्सर्साइज का लास्ट कोस्टन होता है उस तरीके से अर इसके बाद एक चीज़ और लगेगा आपका अबजेक्टिब कोस्ट फीख है इसके बाद हमारा परसेंटेज समाब्थ होगा और ध्यान दिजिए फार से करना होता है छृत बनेगा आपका ध्यांदि जिएगा कोशन है इस साइज आप बाइग दैट कुड होल्ड फाइब केजी आफ सूगर हैज रूब इनक्रीज चो डड़ इट का एन होल्ड 6 तो अब उसमें उसमें निकालने के लिए कोशन का ता कि वाट इस पर्सेंटेज इंक्रीज का ना यह increase किया बाइक का sugar bag ठीक है अब यह सोच सकते हैं यहां पर हम लोग की old वाले कितना था तो यहां देखिएगा old capacity of the bag वराबर कितना लिख सकते हैं 5 kg ठीक है और new capacity of the bag वराबर 6 kg हो गया अब यहां पर से हम लोग calculation अगर करते हैं तो increase कितना किया तो increase किया बड़ा देखिएगा जो new है new वाले से old वाले को subtract कर देंगे तो हमारे पास जो increase किया वो 1 kg है अब यहां पर से हम लोग calculation अगर करेंगे तो percentage increase in size percentage increase परसेंट बराबर क्या होता है तो increase in 200 upon old capacity ठीक है यहां पर से यह formula को apply करेंगा यहां पर देख सकते ह है कि यहां पर हम लोग लिख सकते हैं increase कितना क्या था तो increase 1 हो गया into 100 और old capacity बराबर 5 5 से अगर calculation करते हैं तो 20 बार में cancel होगा 20% आप पंसर हो जाएगा ठीक है आईएगा next question ध्यान दिजेगा next question लिखा है यहां पर देख सकते हैं कि a student has scored 3 marks more than more than what he did in the previous examination which he had scored 12 another student has scored 12 marks more than what he did in the previous examination in which he had scored 84 who had so more improvement question का कहना यह है कि a student has scored 3 marks more than what he did in the previous examination in which he had scored 12 कहना है कि 3 marks ज्यादा बूलाया है कब जब पहले का ला रहा था 12 तो उसमें ज्यादा लाया 12 से 3 marks ज्यादा लाया पहले वाले examination से और दूसरा जो अस डेंटा उसी examination में 12 marks more than he did in the previous examination in which he had a score 84 पहले score करा था 84 आप 12 ज्यादा लाया तो किसका improvement ज्यादा है ठीक है तो यहां पर ध्यान दीजेगा हम दोनों का percentage निकालने का प्रियास करते हैं यहां question देखिएगा question में लिखे हैं सबसे पहला चीज की percentage improvement in which in the first examination for the first student ठीक है तीन ज्यादा लाया तो तीन ज्यादा लाया बारा ला रहा था ता बारा में तीन ज्यादा लिया आया तो 3 upon 4 12 कर देंगा और into 100 इसको calculation अगर करते हैं तो 25% ठीक है देख सकते हैं आप 3 है हमारे पास 3 upon 12 लिग दीजेगा 3 upon 12 कर देंगे और into 100 इसको calculation करिएगा तो हमारे पास 25% ठीक है तो पहले स्ट्वेंट का 25% improvement हुआ है अब अगला स्ट्वेंट को इसी तरीके से निकालते हैं तो देखिएगा यह 12 ज्यादा लाया है 84 पहले ला रहा था तो कितना improvement किया था 12 upon 84 और into 100 इसको अगर calculation करते हैं तो 14 whole 2 upon 7% है पहले बा तो देख सकते हैं कि पहले बाले में देखिएगा clearly है यहाँ पर से हम लोग कह सकते हैं इसमें कि 25% देखिएगा question में लिख दिया है यहाँ पर 25% is more than 14 whole 2 upon 7% does the first student had in improvement mode ठीक है पहला जो student है 25% किया improvement ठीक है तो अमारे पास जो more ज्यादा से ज्यादा जो improvement वाले है वो पहला student है फिर से एक बार question को remind कर लेते हैं यहाँ पर देखिएगा question थोड़ा लंबा है तो डर्वना नहीं है question देख करके हवराने के जरूरत नहीं होता है यहाँ पर लिखा है a student score 3 marks more than what he did he did in the previous examination in which he had a score 12 another student score 12 marks more than he did in the previous examination in which he had a score 84 who had shown more improvement ठीक है सबसे ज्यादा improvement किसका हुआ तो देखिएगा यहाँ पर question में अल्लेडी है कि 3 marks यह ज्यादा लाया है कब 12 marks पहले लाता था तो 3 upon 12 into 100 कर देंगे इसका percentage कितना परसेंट परसेंट ज्यादा नंबर लाया यह पता लग जाएगा और दूसरे वाले में देखिएगा दूसरा जो है step हमारे पास यहां पर दूसरे step में देख सकते हैं इसमें कि 12 marks ज्यादा लाया है और यह 84 पहले ला रहा था 12 upon 84 into 100 कर देंगे तो दूसरे का marks का percentage निकलेग है कि इतना परसेंट ज्यादा लाया तो 25 परसेंट यह देखिएगा इसमें ज्यादा निकला 3 upon 12 into 100 करेंगे calculation करने के बाद 25 परसेंट आया दूसरे बाले का इसी तरीके से देखिएगा इसको calculation करिए calculation करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका पान जो आया 14 hole 2 upon 7 आप यह दूसरे बाले का है तो आप खुद इसमें कह सकते हैं किसका जादा है तो 25% जादा है 25% जादा है इसना मतलब पहला स्टुएट जो है हमारे पास वो जादा इंप्रूव्मेंट रहा तो दे फॉर्स टूडेंट है इंप्रूव्मेंट मोर्ड ठीक है आईएगा नेक्स्ट कोचन में हम लोग डिसकस करते हैं देखिएगा यह कोचन है लिखा हुआ है इनेर स्कूल 720 आर बोईज 40% आर गर्स फान्दी नमबर आफ गर्स ठीक है तो इसमें देखिएगा पाहला स्टेश को दो तरीके से बना सकते हैं पाहला नमबर मेतर इसमें हम टोटल नमबर आफ फूर्टेंट कुछन में दिया गया इसलिए यहां पर 40 लिए तो कितना हो जागा तो सौ में से 40 घर जागा तो कितना हो जागा तो 60 हमारे पास हो गया आप इसके बाद देख सकते हैं कि इढ़ सब्सक्राइब कर दिया गया है और इसका देखिएगा किसका निकालना था तो इसका निकालना था इसमें टोटल स्टुडेंट कितना हो जाएगा तो सब्सक्राइब कर देखिएगा तो इसमें गाटा अगर देंगे तो यह नमबर आफ गर्स का संख्या निकल जाएगा नमबर आफ गर्स जो होगा वह हमारे पास निकल जाएगा ठीक है चलिए हम लोग इसका देखिएगा स्टेप को देखते हैं सेकंड में थर्को समाझने को परियास करते हैं देखिएगा नमबर आफ गर्स कितना हो गया तो 40 हो गया हमारे पास 40 परसेंट है बॉइस कितना होगा तो आपको पहले बताया थे कि परसेंटेज जब दिया रहाएगा तो compare करना है 100 से इसमें बॉइस कितना होगा तो 100-40 बराबर कितना लिख सकते हैं तो यहां पर देख सकते हैं हमारे पास 60 लिखा हुआ ठीक है यह देखिएगा यह 60 हो गया आप इसके बाद जो कल्कुलेशन करेंगे यहां पर हम लोग आते हैं कि गर्स और बॉइस का परसेंटेज निकाल लेते हैं गर्स बॉइस दीन अबॉइस ट्विज़्युजर्टु मतलब तीन गॉइज है यहां पर तीन गॉइसाना देखिए तीन वाइज हो गया और गर्स कि इतना और गया तो है ठीक है तेनुप यदिन गया है जब 2 हमारे पास गर्स दिया ऊटा इभ और आप अफ बॉइस की इसको न आएगा साथ 480 जो आ गया यह नमबर आफ गल्स निकलेगा ठीक है तो इस तरीके से हम लोग बनाएंगे इस तरीके से बनाने का परियास कीजिए सारा का सारा कोशन बनेगा आपका और लास्ट यह था हना इसके बाद जो हमारे पास जो अबजेक्टिव कोशन बचा हुआ उस को भी इसी मेथर से बनाने को परियास करें हम लोग ठीक है और थैंक यू